Good morning students, I am Pushpa from Harvard Convent Senior Secondary School Bagha Purana. In this video we revise book work and notebook work of Hindi grammar. So let's start it. इस वीडियो में आज हम सबसे पहले रिवाइज करेंगे ऐसे मेरा मनपसंद फल आम। तो इसके ऊपर आपने सेवन और एट लाइंस राइट करनी है। मेरा मनपसंद फल आम। फर्स्ट लाइन है आपकी आम फलों का राजा है। सेकंड है बेटा मेरा मनपसंद फल आम है। थर्ड, पका आम पीले रंग का होता है। फोर्थ, पका आम मीठा होता है। फिफ्थ है कच्चा आम हरे रंग का होता है। सिक्स्थ लाइन है आपकी कच्चे आम की चटनी और अचार बनता है। सेवन्थ है कच्चे आम को कैरी भी कहते हैं। और एट्थ लाइन है आम से मिठाइयाँ भी बनती हैं। उसके बाद आपने गिनती राइट करनी है वन टू टेन, एक से लेकर दस तक। तो ये जो सारी गिनती है इसको गिनती और ऐसे है इसको आप अपनी हिंदी grammar की नोटबुक के ऊपर राइट करेंगे, ओके। और आपकी राइटिंग जो है वो एकदम नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। उसके बाद बेटा हम रिवाइज़ करेंगे हिंदी जी का बुक वर्क। तो इसमें आज हमारा टॉपिक है सर्वनाम, पेज नंबर थर्टी थ्री। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि सर्वनाम क्या होता है। तो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। जैसे हम लिखते हैं कि राम मेरा मित्र है, तो हम बार बार राम का यूज़ नहीं करेंगे, हम लिखेंगे सेकंड लाइन में कि वह आठ साल का है। तो जब हम राम की जगह पे वह, मैं, तुम, ये, मेरी, हम, इन्हें, उसे, उन्हें ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं तो इन्हें क्या कहते हैं, सर्वनाम है। जैसे फर्स्ट एक्सरसाइज है आपकी कि नीचे दिए हुए शब्दों में से सर्वनाम व संज्ञा शब्द अलग कीजिए। तो आपके पास दिया है मैं, तुम, हमारी, रानी हमारी, पेंसिल आपकी, अजय और नरगिस। तो इसमें आपने क्या करना है, जो संज्ञा शब्द है उसको फर्स्ट कॉलम में राइट करेंगे और सेकंड में जो सर्वनाम शब्द है उसको सेकंड बॉक्स में राइट करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा संज्ञा रानी, नेक्स्ट है सेकंड पेंसिल अजय और थर्ड नेम है नरगिस। तो नाम वाले शब्द आगे एक साइड, ये हो गए संज्ञा। दूसरी कॉलम में हम राइट करेंगे सर्वनाम शब्द। तो फर्स्ट में आ जाएगा मैं, तुम, हमारी और आपके। सेकंड क्वेश्चन है बेटा, रिक्त स्थान उचित सर्वनाम शब्दों से भरे। आपके पास टू ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसमें जो उचित सर्वनाम है वो आपने ब्लैंक्स में फिल करना है। तो फर्स्ट है तुम डैश पुस्तक पढ़ो। ऑप्शंस हैं अपनी, तुम्हारी। तो यहाँ पे आएगा कि तुम अपनी पुस्तक पढ़ो। सेकंड है वह डैश विद्यालय जाएगा। ऑप्शन है अपने, मेरे। तो फर्स्ट में आएगा वह अपने, सॉरी सेकंड में आएगा वह अपने विद्यालय जाएगा। थर्ड है कल मैं डैश नानी के घर जाऊंगा। ऑप्शन है आपके पास अपनी और मेरी। तो यहाँ पे आएगा कल मैं अपनी नानी के घर जाऊंगा।
फोर्थ है बेटा, डैश क्या कर रहे हैं? ऑप्शन है वे, वह। तो यहाँ पे आएगा वे क्या कर रहे हैं, ज़्यादा हैं तो वे आएगा, ठीक है। आगे है भिखारी ने डैश माँ से खाना मांगा। ऑप्शन है अपनी और मेरी। तो भिखारी ने किससे खाना मांगा? मेरी माँ से खाना मांगा। आगे है पेज नंबर थर्टी फाइव का, तुम, मैं, वह, आप का प्रयोग एक एक वाक्य बनाइए। जो तुम, मैं और वह और आप, इन शब्दों का प्रयोग करके क्या करना है आपने, एक एक वाक्य बनाना है। जैसे फर्स्ट है आपका तुम, तो तुम अपना काम करो। इसमें वाक्य बनाना है तो इसमें आप अपनी मर्जी से जो मर्जी बना लो, ठीक है। सेकंड है मैं, आगे लिखेंगे कि मैं पढ़ रही हूँ। थर्ड है वह, तो यहाँ पे आ जाएगा वह खेल रहा है। फोर्थ है आप कहाँ जा रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वनाम भरकर वाक्य पूर्ण कीजिए। डैश मम्मी तुम्हें खिलाती है। किसकी मम्मी खिलाती है? तुम्हारी मम्मी तुम्हें खिलाती है। आगे है रमेश को हॉकी पसंद है। आगे ब्लैंक्स हॉकी से खेल रहा है। अब हम बार बार ये नहीं यूज़ करेंगे कि रमेश को हॉकी पसंद है, वह हॉकी से खेल रहा है। तो हम रमेश की जगह क्या करेंगे, जब सेकंड सेंटेंस बनाएंगे तो रमेश को हॉकी पसंद है और वह हॉकी से खेल रहा है। आगे थर्ड है सीमा डैश पिताजी का बहुत ध्यान रखती है। तो यहाँ पे आएगा सीमा अपने पिताजी का बहुत ध्यान रखती है। आगे है ऋचा को डैश पिताजी ने आइसक्रीम खिलाई। किसके पिता ने खिलाई? यस, उसके पिताजी ने आइसक्रीम दिलाई। नेक्स्ट है मेरी माताजी बाजार से डैश लिए उपहार लाई। तो यहाँ पे आएगा मेरी माताजी बाजार से मेरे लिए उपहार लेकर आई। Okay, thanks and take care बेटा।